हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर। तो आज हम पढ़ेंगे chapter number twenty eight, first in the world. First in the world पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। मैच द फॉलोइंग है। सबसे टॉलेस्ट स्टैचू कौन सी है? तो ये है दोस्तों आपका आई नंबर पे, और ये स्टैचू का नाम है स्टैचू ऑफ यूनिटी, ठीक है ना, स्टैचू ऑफ यूनिटी। ये कहाँ पे है? इंडिया में। और ये किसकी है? सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति है, और ये एक सौ बयासी मीटर है। तो यहाँ पे टॉलेस्ट स्टैचू में हम क्या लिखेंगे? I. Second number, largest river island. तो सबसे बड़ा रिवर आइलैंड कौन सा है? तो ये है माजुली आइलैंड, माजुली आइलैंड, और ये असम में है और ये इंडिया में है, ठीक है। और इसकी जो एरिया है वो three hundred fifty two square kilometre. तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? ए। अगला है हाईएस्ट ग्लेशियर, दुनिया का सबसे बड़ा ग्लेशियर, सबसे ऊंचा ग्लेशियर कौन सा है? ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। तो सबसे ऊंचा ग्लेशियर है दोस्तों आपका खुम्बू ग्लेशियर। और खुम्बू ग्लेशियर कहाँ पे है? नेपाल में। और इसकी हाइट कितनी है? Seven six double zero metre. तो यहाँ पे लिखेंगे एच नंबर। यहाँ पे हाईएस्ट माउंटेन पीक, तो दुनिया की सबसे ऊंची पीक कौन सी है? माउंट एवरेस्ट। और ये कहाँ पे है? नेपाल में। और इसकी हाइट कितनी है? Eight thousand eight hundred forty eight metre. तो यहाँ पे लिखेंगे सी नंबर। फिर है लार्जेस्ट डेल्टा, दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? ये आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा है दोस्तों आपका गंगे ब्रह्मपुत्र डेल्टा, और ये कहाँ पे है? इंडिया में। और इसकी जो एरिया है वो कितना है? Seven seventy seventy five thousand square kilometre, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे ई नंबर, ठीक है, ई नंबर लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है, ये पेन, ठीक है। लार्जेस्ट रिवर बेसिन, तो दुनिया का सबसे बड़ा रिवर बेसिन कौन सा है? तो ये है आपका अमेज़न बेसिन, और ये कहाँ पे है? साउथ अमेरिका में। तो यहाँ पे लिखेंगे डी नंबर। डीपेस्ट रिवर, दुनिया की सबसे गहरी नदी कौन सी है? ये आपको बताना है। तो दुनिया की सबसे गहरी नदी है आपकी कांगो रिवर, और कांगो रिवर आपकी कहाँ पे? अफ्रीका में। और इसकी जो डेप्थ है वो कितनी है? 220 मीटर। कितनी है? 220 मीटर, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे जी नंबर, ठीक है। लार्जेस्ट एयरपोर्ट इन एरिया, तो दुनिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट कौन सा है एरिया के रिस्पेक्ट में? तो ये है King Fahd International Airport Saudi Arabia, और ये कितना है? सेवन एट्टी स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे जे नंबर। फिर है हाईएस्ट डैम, सबसे ऊंचा डैम कौन सा है पूरी दुनिया का? तो इस डैम का नाम है रोगुन डैम, और रोगुन डैम आपका कहाँ पे है? तजाकिस्तान में, ठीक है ना। तो और इसकी हाइट कितनी है? Three hundred thirty five metre. तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? एफ, ठीक है। और लार्जेस्ट डेमोक्रेटिक कंट्री, तो दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेटिक कंट्री कौन सी है दोस्तों? तो ये है आपकी इंडिया, ठीक है ना, यानी कि हमारा देश। तो यहाँ पे लिखेंगे इंडिया, तो यहाँ पे लिखेंगे बी नंबर, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे वीडियो खत्म होता है, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।